हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम Biology का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक जीवाणुओं से होने वाला रोग, जिससे एग्जाम में एक या दो नंबर का प्रश्न जरूर पूछा जाता है। ये दोस्तों, जीवाणु से जो होने वाला रोग है उसको हम तो याद करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद भूल जाते हैं, लेकिन आज हम उसको एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए फिर ट्रिक को देखते हैं। दोस्तों आपको ट्रिक बस याद रखना है कि जैसे याद रखना है कि चिंकू और पंडित, चिंकू और पंडित दो मित्र थे। पंडित जी जब सुबह सुबह पूजा पाठ करके चिंकू से मिलने जाते हैं तो चिंकू उनको देखकर कहता है कि पंडित जी आपका जो टीका लगाए हैं वो बहुत न्यू है। तो दोस्तों यहीं से आपका ट्रिक बन जाता है कि पंडित का टिक न्यू है, पंडित का टिक न्यू है। एक दो बार बोलते हैं दोस्तों तो ये ट्रिक आपको याद हो जाएगा। तो आपका ट्रिक है यहीं से बनता है कि पंडित का टिक न्यू है, पंडित का टिक न्यू है। एक दो बार बोलेंगे तो याद हो जाएगा। चलिए दोस्तों इसका पूरा अर्थ देख लेते हैं, कैसे याद करेंगे हम। तो आप इसको कॉपी पे एक दो बार लिखिएगा और लिखने के बाद ये आपको याद हो जाएगा। जैसे पंडित का टिक न्यू है तो प से होता है आपका प्लेग, डी से होता है डिप्थीरिया, त से टाइफाइड, का से काला खांसी, टी से टिटनस, क से कुष्ठ, न्यू से निमोनिया और है से हैजा हो जाएगा दोस्तों। तो आपका ये ट्रिक है, इसको आप एक या दो बार लिखिएगा और इसको आप ट्रिक को याद करिएगा। आप यदि इसको ट्रिक याद कर लेते हैं तो आपका एग्जाम में एक या दो नंबर पक्का हो जाता है। तो आप इसको पंडित का टिक न्यू है ऐसे याद रखिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching.